हेलो स्टूडेंट्स, आज हम हमारे सेक्शन थ्री की जो पोएम है Elephants Vs Insects उसको पढ़ने वाले हैं। इस पोएम के अंदर क्या बताया गया है कि जो एलिफेंट्स हैं, जो हाथी हैं, उनका एक मैच होता है इंसेक्ट्स के साथ में, कीड़ों के साथ में। इस पोएम के जो राइटर हैं वो एलन एहलबर्ग हैं। ठीक है, तो हम, हम पोएम को स्टार्ट करते हैं। The elephants and the insects come out and play a match. जो एलिफेंट्स थे, जो हाथी थे और जो इंसेक्ट्स थे, कीड़े थे, वो बाहर आए एक मैच खेलने के लिए। In the first half of the match the elephants score well and lead. जो पहला हाफ था मैच का, उस, उस तक जो एलिफेंट्स थे, जो हाथी थे, उनका स्कोर जो था वो अच्छा था और वो लीड कर रहे थे, मतलब वो बढ़त बनाए हुए थे। They trumpet and are glad until the second half when insects bring a centipede to play for them. वो चिंघाड़ रहे थे और खुशियाँ मना रहे थे सेकंड हाफ तक के, जब सेकंड हाफ तक के लिए जब जो इंसेक्ट्स हैं वो एक सेंटीपीड को खेलने के लिए लेकर आए। सेंटीपीड क्या होता है? बीस पदीय जिसको कहते हैं, मतलब ऐसा कीड़ा जिसके बीस पैर होते हैं। ठीक है। The centipede runs around and the insects win the match. Centipede जो, जो पीठ था उस वो दौड़ा और जो इंसेक्ट्स थे वो मैच जीत गए। The puzzled elephants ask why the centipede waited till the second half to join the game. तो जो एलिफेंट्स थे वो एकदम uh, इस बात से चकित हो जाते हैं, तो वो इंसेक्ट्स uh, से पूछते हैं कि सेंटीपीड को ज्वाइन करने के लिए, मैच को ज्वाइन करने के लिए, गेम को वापस गेम में आने के लिए सेकंड हाफ तक का इंतज़ार क्यों करना पड़ा। तो the insects reply that the centipede needed an hour to wear his boots and tie his laces. तो जो इंसेक्ट्स थे उन्होंने जवाब दिया कि सेंटीपीड को पूरा एक घंटा लगता है अपने जूते पहनने में और उसकी लेस को बांधने में। The poet conveys is an amusing manner through this poem how a small centipede can win over huge elephants. तो जो पोएट है उन्होंने इसको अम्यूजिंग मैनर में इस पोएम को लिखा है और उन्होंने बताया है कि एक छोटा सा सेंटीपीड जो है कैसे जो भारी भरकम जो बड़े से हाथी होते हैं उनसे वो मैच जीत गया। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग मैच था जो एलिफेंट्स और बड़े-बड़े हाथियों और छोटे-छोटे इंसेक्ट्स के बीच में हुआ था। तो पोएम को पढ़ें और इन्जॉय करें। The elephants and the insects came out to play a match. The elephants trampled in the jungle. They had they till they had cleared a little patch. They scuttled round and trumpeted.
Just glad to be alive until the half time whistle when the score was fifteen five. अब यहाँ पर क्या बताया है, हाथ, जो हाथी हैं वो और जो इंसेक्ट्स हैं, जो कीड़े हैं, वो बाहर आते हैं एक मैच खेलने के लिए। और जो हाथियों का झुंड है उनसे जंगल को क्या कर दिया था, रौंद डाला था, कुचल डाला था। ट्रम्पल्ड का मतलब होता है कुचल डालना, रौंद डालना। तो उन्होंने पूरे मतलब जंगल को रौंद डाला था। आ, वे एक छोटे से पैच को साफ कर चुके थे, मतलब वो एक छोटा सा हिस्सा जो था जंगल का उसको वो लोग वो साफ कर चुके थे। They scuttled round and trumpeted just glad to be alive until the half time whistle when the score was fifteen five. उन्होंने गोल गोल घूमकर क्या करा, चिंघाड़ा। आ, मतलब वो पूरे गोल मटोल थे हाथी और वो गोल गोल घूम रहे थे। स्कटल्ड राउंड मतलब गोल गोल घूमना, तो उन्होंने गोल गोल घूमकर चिंघाड़ा। ट्रम्पेटेड मतलब चिंघाड़ना, जैसे कि बस जिंदा रहने की खुशी हो, इस तरह से वो चिंघाड़ रहे थे। क्योंकि हाफ टाइम की सीटी बजने तक जो स्कोर था वो फिफ्टीन फाइव था। मतलब वो क्यों इतनी खुशी मना रहे थे, क्योंकि उनका जो स्कोर था वो फिफ्टीन था और जो इंसेक्ट्स थे उनका स्कोर कितना था, फाइव था। वो उनसे जीत रहे थे, इसलिए वो इस बात की खुशी मनाते हुए गोल गोल घूमकर चिंघाड़ रहे थे। The insects in the second half brought on a substitute, a modest little centipede, but brother could he shoot. He ran around on all his legs beneath the tropic sun, and by the time he had finished, well, the insects had insects they had won. दूसरे हाफ में जो कीड़े थे वे एक विकल्प लेकर आए। सब्सटीट्यूट का मतलब होता है विकल्प। वो एक विकल्प लेकर आए, एक मामूली सा सेंटीपीड। वो एक सेंटीपीड नाम का कीड़े को भी लेकर आए, लेकिन भाई वो तो गोली मार सकता था। वो जो सेंटीपीड था वो ऐसा कीड़ा था कि वो गोली भी मार सकता था। मतलब इसका क्या मतलब हुआ, वो जो सूरज की रोशनी के अंदर जो अपन कह सकते हैं तिप तिपहिया सूरज के नीचे वो बिल्कुल गोल गोल क्या करने लगा, घूमने लगा, बिल्कुल गोल गोल घूमकर घूमने लगा। और ये वह समय था, तब तक मैच समाप्त तो हो चुका था और जो इंसेक्ट थे वो जीत चुके थे। मतलब वो उसको एक विकल्प के रूप में वो सेंटीपीड को लेकर आए, जो कि एक छोटा सा कीड़ा था, लेकिन उसके बीस पैर थे और जैसे ही उस वो अपने पैरों पर गोल गोल घूमता है तो जो सूरज की रोशनी है उसके नीचे, तो ये वह समय हो गया था जब तक कि जो खेल था वो ख़त्म हो गया था और जो कीड़े थे वो खेल जीत गए थे। Oh tell us said the elephants, we will mystified needed why wait until the second half to play the centipede. That's easy cried the insects.
As they carried off the cup he needed an hour to short his boots and tie his laces up. अब यहाँ पर क्या बताते हैं? जो हाथी हैं, वो बोलते हैं हाथियों ने जो है वो कीड़ों से कहा कि हमें बताओ, ये हमारे लिए मैस्टिफाइड मैस्टिफाइड का मतलब क्या होता है? चक्कर में पड़ना। हम इस बात से चक्कर में पड़ गए हैं कि जो सेंटीपीड है उसको सेकंड हाफ़ का समय क्यों लगा खेल में आने के लिए? तो आसानी से जो कीड़े हैं वो उस कप को उठाकर चिल्लाते हुए बोलते हैं क्योंकि जो सेंटीपीड है उसे जूते बांधने में और जूतों को पहनने में और जूतों की लेसों को बांधने में एक घंटे की आवश्यकता होती है, इसलिए उसने जो सेकंड हाफ़ से गेम को ज्वाइन किया था। तो स्टूडेंट्स, ये पोयम हमें क्या बताती है कि कभी भी किसी को छोटा नहीं आंकना चाहिए। हाथी इतने बड़े थे लेकिन छोटे छोटे कीड़ों से क्या हो गए थे, वो अपना गेम हार गए थे। इसलिए कभी भी किसी को ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि यह छोटा है और मैं इससे बहुत बड़ा हूँ। आप लोगों ने देखा है हाथी कितने बड़े होते हैं और कीड़े कितने छोटे होते हैं। यहाँ पिक्चर में भी आप देख सकते हैं कि वो जो सेंटीपीड है जिसके बहुत सारे पैर हैं, वो ऐसे कप को लेकर जा रहा है और कीड़े बहुत खुशी मना रहे हैं और हाथी वहाँ पर एकदम उदास होकर बैठे हैं और वो पूछ रहे हैं कि जो सेंटीपीड है उसको हाफ़ सेकंड हाफ़ का टाइम क्यों लगा खेल में आने में? तो हम, उन्होंने क्या बोला कि उसको जूते पहनने और उसकी लेस बांधने में एक घंटा लगता है क्योंकि उसके कितने हो, पैर होते हैं? बीस पैर। यहाँ आप देख सकते हो उसके कितने सारे पैर हैं, है ना? तो I think students आपको पोएम समझ में आ गई होगी। Thank you.